Hi everyone, I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं आशा करता हूँ कि आप सबकी पढ़ाई भी बहुत अच्छी चल रही होगी। So I welcome you all to the race program, जिसका मकसद है to develop good answer writing skills, to develop good quality content and to enrich your PSIR optional preparation. तो देखिए, मैंने कहा वैसे तो स्टार्ट देखिए हम लोग ट्वेंटी फोर्थ को करने वाले हैं, बट क्यों टाइम वेस्ट किया जाए, राइट? ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट है हम इसमें करने क्या वाले हैं, तो मैंने कहा क्यों ना एक आपको एग्जाम्पल, एक सैम्पल दिखाया जाए कि what exactly and are we going to do in this and how we are going to proceed in the program. तो देखिए, पहली बात एक चीज़ समझिए, पॉलिटिकल साइंस की प्रिपरेशन थ्री स्टेजेस में की जाती है किसी भी OPTIONAL की। फर्स्ट स्टेज होता है जहाँ पे आप फर्स्ट टाइम उस OPTIONAL को पढ़ते हैं, ठीक है, जैसे आप क्लास रूम करते हैं, ठीक है, आप, आप कहीं बुक से पढ़ते हैं या कुछ भी करते हैं, राइट, ठीक है, this is the first stage of the preparation and you try to make the short notes type का बनाते हैं, अपने नॉर्मल नोट्स बनाते हैं, ठीक है, ये आप करते हैं। Then comes the second stage of preparation. Second stage of preparation में क्या होता है, आप इस स्टेज से उठ के now you begin practice and start writing the answers. आप ANSWERWRITING को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ANSWERWRITING में आप काफ़ी सारे आंसर्स लिखते हैं, इन शॉर्ट नोट्स का एप्लीकेशन करते हैं। एंड देन क्या होता है, जब ये आपका ANSWERWRITING का फेज हो जाता है तब आपको पता चल जाता है आप कितने पानी में हो। एंड देन थर्ड स्टेज में उसी प्रपोर्शन में आप क्या करते हैं, आप रिवाइज करते हैं, आप, आप रेक्टिफाई करते हैं, आप बेसिकली क्या करते हैं, इंप्रूव करते हैं। And this is where you grow. तो ये तीन स्टेज में हम करते हैं। अब कुछ स्टूडेंट्स क्या होते हैं, वो हमेशा स्टेज वन पे ही हो जाते हैं, वन पे ही रह जाते हैं। स्टेज वन मतलब सर मैं और पढ़ रहा हूँ, और पढ़ रहा हूँ, और पढ़ रहा हूँ, ठीक है सर, अभी एक बार रिवाइज हुआ है, अभी दो बार हुआ है, सर मैंने पाँच छः बार नोट्स पढ़ ली है, चार बार, वो दे आर स्टिल स्टडिंग, ठीक है, वो स्टडिंग वाली फेज में ही है, ठीक है, वो कभी ऊपर उठते ही नहीं है, ठीक है। बट अभी हम लोग क्या प्रैक्टिस करेंगे, हम लोग प्रैक्टिस करेंगे बेसिकली स्टेज वन एंड स्टेज टू पे हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। एंड एक चीज़ को ध्यान रखिए, देखिए मैं आपको फिर से बताना चाहूँगा कि ये प्रोग्राम को इसीलिए डिज़ाइन किया गया है कि ये ध्यान रखे कि आपका प्री नहीं हुआ है, ठीक है, अभी प्री बचा है, ठीक है। कुछ स्टूडेंट्स क्या सोचते हैं प्री हो चुका है सर, अब तो हमें मेंस ही मेंस करना है, नहीं, तो इसीलिए आपको इतना ही काम दिया गया है कि ज़्यादा वर्कलोड ना हो आप पे। आप आराम से अगर तीन से चार घंटे भी निकालोगे, ठीक है, दिन के, तो आप क्या कर सकते हो, आराम से इसको अचीव कर सकते हो जो भी यहाँ पे काम दिया जाएगा, ठीक है। एंड बाकी जो आप लेटेस्ट से टेन आवर्स आठ आवर पढ़ रहे हो तो चार पाँच घंटा प्री का भी पढ़ते रहो, ठीक है, क्योंकि देखिए प्री अगर नहीं हुआ तो यार remember there is no mains without pre, तो क्या फिर आप परेशान हो गए, ठीक है, फिर तो आप OPTIONAL आपको देने का ही चांस नहीं मिलेगा, राइट, ठीक है। तो ये इसका पर्टिकुलर मकसद है, ठीक है, गॉट इट, राइट, ठीक है। अब बात करते हैं हम इसमें प्रोग्रेस कैसे करेंगे। तो ईच डे आपको क्या दिया जाएगा, एक असाइनमेंट शीट दी जाएगी which will be uploaded on the portal एक दिन पहले, ठीक है, एक दिन पहले, दो दिन पहले आपको अपलोड कर दिया जाएगा।
अब वो असाइनमेंट एक जनरल असाइनमेंट है और वो इस टाइप का दिखता है, ठीक है। ये हर टॉपिक में हम लोग करेंगे। जैसे पहला हमारा टॉपिक है यहाँ पे प्लेटो, एरिस्टोटल एंड मैकियावेली, जो कि ट्वेंटी फोर्थ को डिस्कस होगा, राइट, ठीक है। तो अब इसमें क्या होगा, इस असाइनमेंट शीट में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो आपको करने हैं। जैसे इस असाइनमेंट शीट के अगर मैं क्वेश्चन दूँ, ये पहली असाइनमेंट शीट है, तो इसका आपको असाइनमेंट क्या मिला है कि write an introduction of Plato, Aristotle, Machiavelli and maximum दो से तीन की लाइन्स लिखनी है थर्टी वर्ड्स में। तो पहला असाइनमेंट आपका ये है। अब आपको एक अपनी कॉपी बनानी है या आप एवर नोट में नोट्स बना सकते हैं, कैसे भी कर सकते हैं। Second, write conclusion on Plato, Aristotle, Machiavelli, दो से तीन लाइन की आपको थर्टी वर्ड्स में लिखने। Done done. Write all the scholars commentaries and key book related to Plato, Aristotle, Machiavelli. अब ये आपको वहाँ से लानी है, ये अपने जो आपने फर्स्ट स्टेज में नोट्स पढ़े थे उससे सिर्फ की जो आपके स्कॉलर्स के नेम्स हैं, कमेंट्रीज हैं और बुक लिस्ट नेम्स हैं, सिर्फ ये उठाने। अब बच्चे यहीं पे गलती करते हैं, बच्चे पूरी पूरी थ्योरी छापना स्टार्ट कर देते हैं शॉर्ट नोट्स में। नहीं, सिर्फ ये उठाना याद रखो, सिर्फ ये, ठीक है। देन फोर्थ स्टेप इज, जितने भी पी वाई क्यू आए हैं प्लेटो, एरिस्टोटल, मैकियावेली के, उसको आपको रीड करना है। एटलीस्ट लास्ट फिफ्टीन ईयर्स के तो कर ही लो, ज़्यादा पुराने मत जाओ, बट एटलीस्ट लास्ट फिफ्टीन ईयर्स के आप रीड कर लो। सिर्फ रीड करना है, सॉल्व करने की बाद में बात करेंगे। जस्ट सी कौन सा टॉपिक उसमें आ रहा है एंड आप कितना उसको अटेम्प्ट कर पा रहे हो, बस। देखिए इसका रीज़न है, इसका रीज़न ये है कि क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे देखो, ये एरिस्टोटल है, ठीक है। एरिस्टोटल का दो हज़ार पंद्रह में क्वेश्चन पूछा गया था, एरिस्टोटल कॉन्सेप्ट ऑफ इक्वालिटी, ठीक है। दो हज़ार सत्रह में फिर से इनइक्वालिटी पे पूछ दिया, हाँ है ना, पूछा है नहीं। आगे देखो, अगर यकीन नहीं आता तो आप ये देखो मैकियावेली, मैकियावेली देखो दो हज़ार अट्ठारह में क्वेश्चन पूछा गया Machiavelli's views on religion and politics. दो हज़ार बीस में फिर से क्वेश्चन पूछा गया मैकियावेली सेक्युलरिज्म। अब मैकियावेली सेक्युलरिज्म क्या है मेरे भाई, क्या his views on religion and politics ही नहीं है? इनडायरेक्टली वही तो है, हाँ है ना, समझो। सेम चीज, सेम चीज goes for even, even in Plato. मैं मजाक नहीं कर रहा, अगर आप प्लेटो में भी देखोगे, ठीक है, तो बार बार रिपीट करके ये देखिए यहाँ पे पढ़िए, ठीक है। एक्सप्लेन प्लेटो's कम्युनिज्म दो हज़ार तीन में पूछा गया, फिर से देखो दो हज़ार सात में प्लेटो's कम्युनिज्म, हाँ है ना, इस टाइप की पूछा गया, ठीक है। तो आप देख रहे हो क्या है, ये क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। दो हज़ार पाँच में state is individual writ large, दो हज़ार छह में state is individual writ large, ठीक है। क्योंकि देखिए ये वाला पोर्शन बहुत स्टैटिक है, इसमें ज़्यादा नए टाइप के क्वेश्चन बनाए नहीं जा सकते क्योंकि कंटेंट बहुत स्टैटिक है, ठीक है। तो इसमें क्या है, अगर प्रीवियस क्वेश्चन पे आपकी नज़र है तो काफ़ी हद तक आपका जो रिवीजन है वो ईजी हो जाता है, ठीक है गाइस। तो ये आपको यहाँ पे रीड करने होंगे। अब बात करते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन क्या हुआ, कितने क्वेश्चन हमने दे दिए, पांच क्वेश्चन हो गए, मतलब चार क्वेश्चन हो गए। Then comes the fifth question, जहां पे हम क्या करेंगे, दो क्वेश्चन को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। जैसे मैकियावेली का ये क्वेश्चन है that Machiavelli has been called as the first realist in politics, explain with particular reference to his concept of relationship between ethics and politics. ये मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, कैसे इंट्रो लिखते हैं, कैसे कंक्लूजन लिखते हैं, कैसे बॉडी में लिखते हैं, ठीक है, ये आपको लिखूंगा।
देन कम्स क्या, जो मैंने आपको पार्ट वन बताया था, क्वेश्चन वन में मैंने आपको क्या बताया था, बच्चे पूछे थे सर शॉर्ट नोट्स कैसे बनेंगे। शॉर्ट नोट्स मेरे भाई सिर्फ और सिर्फ थिंकर्स, स्कॉलर्स, इंट्रो के ही बनेंगे। जैसे अगर आप ये देख पा रहे हो यहाँ पे, जस्ट लेट मी इसे साइड करने दो, ठीक है, अगर एक सेकेंड जस्ट लेट मी, ठीक है, हाँ, तो आप ये देख पाइए। अब आ जाइए, अब इंट्रो ऑफ मैकियावेली, ठीक है, इंट्रो ऑफ मैक मैंने एवर नोट पे बनाए हैं, ठीक है, तो इंट्रो ऑफ मैकियावेली, अब मैकियावेली का इंट्रो मेरा तैयार है। क्या, Machiavelli in West represents the first clear departure from idealism and morality, morality and is thus the first modern political thinker reflecting the spirit of Renaissance. अब ये अगर आपने, ये अगर आपने स्टेटमेंट याद कर लिया, रट लिया हार्डली, तो मेरे भाई आप मैकियावेली का कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेश्चन आप देख लो, अभी हम लोग डिस्कस भी करेंगे ये सब चीज़ें, कर सकते हो। कोई भी आप यहाँ पे क्वेश्चन देख लो, you could have always started off with this, right, ठीक है। फिर उसके बाद according to Jones, the Prince, his book the Prince is neither an academic treatise nor a philosophical text, it is real politic. खत्म। मैकियावेली का हमेशा से ही अब यही इंट्रोडक्शन आप लिख सकते हो, ठीक है, हाँ है ना। फिर एक लर्नर है, उनका आप यहाँ पे कोट कर सकते हो, the whole drift of Machiavelli is work is towards a political realism, he is known as the father of political realism, हाँ है ना, ठीक है। Talk about professor Maxey, professor Maxey कहते हैं कि भाई मैकियावेली का जो पैशन था towards looking things in a practical way, इसने क्या करा है, it has rescued the political thought from the scholastic obscurantism, means the complexities of medieval age, medieval thinking से इसने क्या करा है, उस जो पॉलिटिकल थॉट जो फंसा हुआ था उसको रेस्क्यू कर दिया, ठीक है। तो इसे इजी लाइन में लिख सकते हैं। जैसे याद है ग्रामशी ने मार्क्स को क्रूड इकोनॉमिक डिटर्मिनिज्म से बचा लिया था, रेस्क्यू कर दिया था, वैसे ही मैकियावेली ने क्या कर दिया, जो आपका पॉलिटिकल फिलॉसफी फंसी हुई थी किस पे, पॉलिटिकल थॉट्स फंसा हुआ था मिडिल एज में, मिडाइवल एजेस की थिंकिंग में, उससे मैकियावेली ने उसको रेस्क्यू कर दिया। ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा प्रोफेसर मैक्सी कह रहे हैं, हाँ है ना। देन आपने <clears throat> जोन्स को यहाँ पे एक और बार कोट कर दिया कि मैकियावेली इंसिस्ट करते हैं that politics can understood only in terms of power, हाँ है ना, हाँ है ना, and this forms the basis of modern day international politics, ठीक है, बिल्कुल मेरे भाई। And he has been inspiration for contemporary thinkers later on like Hobbes, Morgenthau, इनको उन्होंने इंस्पायर किया है, हाँ है ना। He is known as the intellectual precursor of क्या, रियलिज्म, यहाँ पे कोट कर सकते हैं इंटेलेक्चुअल, अभी अभी मुझे ध्यान आया, प्रिकर्सर ऑफ रियलिज्म, ठीक है, मैकियावेली को इंटेलेक्चुअल प्रिकर्सर ऑफ रियलिज्म कहा जाता है, ये भी एक आपका प्रीवियस क्वेश्चन है, ठीक है, तो आप इससे कंक्लूड कर सकते हो, ठीक है। तो if you want to write तो आप क्या कर लोगे, आप जोन्स से क्या कर लोगे, जोन्स से you can just quote it कि भाई ये मेरा कंक्लूजन होगा, ठीक है। तो पर्पस समझ में आया, पर्पस क्या है? पर्पस ये है सर जी कि हम अपने शॉर्ट नोट्स ऐसे बनाएंगे क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में कि जब मैं रिवाइज कर रहा हूँ तो मैं सर जी क्या कर रहा हूँ, सिर्फ क्वेश्चन के आंसर्स को रट रहा हूँ, क्योंकि अल्टीमेटली भाई रट्टा मारना है। देखो साहब बता रहा हूँ, जिस बंदे को रट्टा नहीं है तो वो तो बैठेगा, वो तो अच्छे से बैठेगा एग्जाम में, क्योंकि जहां क्वेश्चन एग्जाम में तुम्हारे सामने आया, फॉर एग्जाम्पल ये क्वेश्चन आया, ठीक है, क्या मैकियावेली सेक्युलरिज्म। अब बच्चे कंफ्यूज है यार, how can I start this answer, ठीक है। अब you are trying to find what is the best introduction जो हो सकता है, और उसमें हाँ तुम सोचोगे, और जहां तुम सोचोगे वहां पे tick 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 tick, the clock is running, right, and you are losing out time. As a result what will happen, you will write very shabby, very average answers in the end, और उसकी वजह से आपके मार्क्स में काफ़ी ज़्यादा ड्रास्टिक डिडक्शन देखने को मिलेगा। बट एक बंदा जो रट के गया है, क्या क्या Machiavelli in West represents the first clear departure from idealism and morality and thus is regarded as the first modern political thinker reflecting the spirit of Renaissance. According to Jones, his the book The Prince is neither an academic treatise nor a philosophical text, it is real politics. हाँ है ना? And in his book he has explained his concept of secularism. Bang, and then start off with this. समझ में आया? ऐसे ही आपको हर क्वेश्चन की स्टार्टिंग, हर एक क्वेश्चन की आपको एंडिंग करनी है, हाँ है ना। फिर आपने मैकियावेली सेक्युलरिज्म पे आपने लिख दिया, बहुत ही सिंपल है वो तो आप आराम से लिख ही लोगे, ठीक है। उसके बाद कंक्लूजन में कर दो कि Machiavelli insist that political power, ठीक है, politics can be understood only in terms of power, rest religion आप कह सकते हो, एंड एवरीथिंग is secondary, हाँ है ना। And this forms the basis of modern international politics, has been inspiration for thinkers like Hobbes, Morgenthau, and is rightly called as intellectual precursor of realism. खत्म, लिख दिया तुमने क्वेश्चन, सिंपल, समझ रहे हो? This is what we are going to do in the laws initiative on every topic, ठीक है। तो ये बाय कम्युनिकेशन होगा, ठीक है, मेरी तरफ से नहीं होगा, ये तो मैंने करके दिखाया है आपको, ठीक है। आप लोग भी लिखें, मैं भी, मेरे पास भी जो है दोनों मिल बांट के शेयर करते, जिसका जो बेस्ट होगा। अब आपने मेरे साथ कुछ और अच्छा व्यू शेयर किया तो मैं क्या करूँगा, लेटेस्ट से अदिति ने मेरे साथ एक अच्छा व्यू यहाँ पे शेयर कर दिया, तो मैं क्या करूँगा, एक यहाँ पे कॉलम बनाऊंगा और वो व्यू जो भी होगा मैं टाइप कर दूंगा, सिंपल एज दैट, ठीक है। और फिर मैं आपके साथ पीडीएफ शेयर कर दूंगा। अब कुछ बच्चे आलसी होंगे, क्या सोचेंगे अरे सर तो पीडीएफ शेयर करेंगे, नहीं मेरे भाई सर पीडीएफ शेयर नहीं करेंगे, मैंने इसीलिए प्रॉमिस नहीं करा है, क्योंकि कुछ बच्चे क्या हो जाएंगे, कुछ बच्चे फिर लिखना ही छोड़ देंगे, ठीक है। पीपल will like अरे यार सर पीडीएफ दे तो रहे हैं, हम तो बस याद ही कर लेंगे। ऐसा नहीं है, जब आप चीज़ें खुद करोगे तो क्या होगा, तो आपको, तो आपको दो चार एक्स्ट्रा चीज़ मिलेगी, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है, समझो। फिर आगे आ जाओ, फिर सिमिलरली अब क्या है, अब आपने ये कर लिया, ठीक है, एरिस्टोटल के हम लोग कल क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। फिर आ जाओ आप इंट्रो ऑफ एरिस्टोटल। अब इन एरिस्टोटल पे जब भी क्वेश्चन आएगा मेरा इंट्रो तैयार है। क्या, Aristotle has been regarded as the father of political science As he was the first person to critically analyse, systematically analyse the subject matter of politics, and he identified its core element like sovereignty of law, constitutionalism, proportionate equality, causes and remedies of revolution. इस टाइप की यहाँ बात आपने कर दी, ठीक है। देन एक और इंट्रोडक्शन हो सकता है अगर प्लेटो एरिस्टोटल का दोनों मिक्स क्वेश्चन है। In his history of western political tradition, in the history of western political tradition, Plato and Aristotle, Plato and Aristotle क्या लिखा है? Enjoy a pre eminent position at great masters. While Plato was an idealist and radicalist, Aristotle was a realist and moderate. हाँ है ना। Then quote Professor Bol, Professor Bol को कोट कर सकते हैं। He declares that politics is the most influential and most profound text on the, uh, you can say political science. ठीक है। Talk about Doctor Zeller. He quotes Aristotle politics is the greatest contribution to political philosophy that we possess. ठीक है, इस टाइप से आप यहाँ पे लिख सकते हो, राइट। ठीक है, देन उसके बाद आगे पढ़ो। ठीक है, प्लेटो का introduction. Plato has been regarded as the founder of philosophical idealism. Why? Because of his attempt to formulate and define political ideas, हाँ है ना, and trying to find the framework of the best, the good, the ideal ideas. His main purpose was to make Athens an ideal state. In this context, he gives his theory of XYZ. अब XYZ जो क्वेश्चन है वो यहाँ पे छाप दो, तुम्हारा रेडीमेड आंसर। समझ लो हम लोग क्या करने वाले हैं मेरे भाई, हम लोग रेडीमेड आंसर्स बना के रखने वाले हैं, ठीक है। इससे ज़्यादा नहीं करेंगे क्योंकि प्री भी पास आ रहा है, ठीक है, हाँ है ना। अब देखो ये मैंने इग्नू से छापा है, क्या कि Plato a Greek philosopher is one of the most creative influential thinkers. Some have even described Plato as the real intellectual founder of Christianity, a Christian before Christ. भाई साहब जीसस क्राइस्ट से कंपेयर कर दिया तुमने। अब जैसे ही आप ऐसी बैंग ओपनिंग करते हो किसी भी आंसर की, तो भाई examiner is highly impressed, highly impressed कि दिस गाय नो समथिंग, ठीक है। And now he wants to check you out, in the sense he wants to check your copy out, समझो, ठीक है। ही विल टेक इंटरेस्ट। देखो समझो, एग्जामिनर पे एक ही कॉपी बार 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 आ रही है। How will you impress the examiner? By using these jargons, by using some certain kind of languages, language that that separates your copy from the others. But at the same time, always remember, you should never write extremely complex Shashi Tharoor type of English, because if you do that, if you do that, you will be bound to be penalized. You will be penalized badly because that irritates, right? Next quote, if you find Nettleship, what does he say? According to Nettleship, the book Republic may be regarded as not only a philosophical work, but a treatise on social and political reforms. Remember, Plato has talked about theory of education. Plato has talked about theory of justice. So it is not only a philosophical work, not only a political work, but a theory of everything. Remember, it is an encyclopedia of political science, political philosophy, right? Talk about Whitehead, that Plato has created the laying foundation of political perspective on which the entire Western political thought rests. So he has created a foundation, and hence he comments that entire Western political philosophy is nothing but a set of footnotes to Plato and Aristotle. Okay, so remember this. Then Socrates, knowledge is virtue. This inspired Plato to give his theory of philosopher king. According to Plato, a philosopher by his grace of idea of good was best qualified to rule. Talk about Crossman. According to Crossman, Plato remained an aristocrat, convinced that peasants, craftsmen were incapable of political responsibility. So this is what? This is a critique of Plato, right? Karl Popper, we have studied, he calls Plato, Marx as enemy of open society, critique of Plato. Okay, then I was studying the theory of justice. This is important. So in justice, what could be the intro? The idea of justice has been the core concern of subject of political philosophy, right from Plato to Marx, Marx to Rawls, Rawls to Amartya Sen. Plato, who has been regarded as the founder of what? Philosophical idealism, has discussed the idea of justice in his book, The Republic, in great detail. That's it. Understand? Sabine, justice for Plato is a bond that holds society together. Barker commented that entire Plato's thought is hinged around the concept of justice. Getting? Getting? And then Plato's theory of justice, just 2-3 key points, you can write it. I, I wrote this down from IGNOU, right? And so that is how we are going to go about in this particular course. So according to me, we have covered Plato, Aristotle and Machiavelli. We have done their intro, we have done their conclusion, we have done their thinkers. Just keep on revising them. Now, if you have a test to give, you can easily revise these 2 pages. These are, these are just 2 pages because this is previous question. This is the solution which we'll be discussing, and the next is just thinker. Thinker part is this and the thinker part is this. Just what you can do more is in Machiavelli, just go and write out its famous statement. Just that a prince should be clever like <clears throat> a fox and brave like lion, right? You can talk about this. You can just write. Take it. So just main, main statements you can quote of Machiavelli, of Plato, of Aristotle from your notes only. From your notes, whichever notes you are following, the ones which are available in the market, they are also good. You can just write the key sentences and keep on revising them, keep on revising them. See, in, in the entire thing which I showed you, There is not even a single thing which I have written very, very in depth because stage 1 is covered. This is stage 2. If you don't know stage 1, what are you doing here? Right? Understood? So whatever you think is tough. Now I feel that Plato's theory of justice is important. I am getting this feel. Then I just noted the key points. Justice is nothing but the principle that each one should pursue a function of which one is fitted by nature. What is your call? What is your nature's call? What is for you? Then go for that. What are you made? Realize your purpose and do that thing. Each one do one's own work. And this is good not only for you, but for the entire society. This is justice. So justice means specialization, excellence. Justice helps people to be in a society. It is a bond that holds the society. Remember, Barker. It is a bond that brings together individual, classes, state into one frame. People live in peace, harmony, and achieve excellence. Justice is both a public and private virtue. It aims at the highest good of individual at private level as well as the whole good of society at the public level. So it is a moral concept. Getting? So Plato's theory of justice leads to division of labor, specialization, efficiency. It is a principle of specialization, unity, non-interference, harmony. These are keywords. These are keywords, key phrases. This should be in your answer. No matter what you write, write these keywords because examiner is checking copy at a very fast pace. He does not have personal time to check each and every line. He will just look for the keywords. He will try to connect. Yes, yes, he knows things. His notion of justice implies a social virtue, a private, a public ethics, and a moral dictate. Understood? So these are the keywords which you should come in your particular answer. Every philosopher has a tone. Recognize that tone and write on his lines. Try to write as much as in his words rather than in your words. People think, so should we write answers in your own words? No, no. I believe that is a very kiddish way of writing. Write what the thinker has told. Yes, you can simplify text, that is understood, but try to be as original to the philosopher as to yourself, right? So that thing impresses an examiner more. So always keep their main quotes with yourself so that you can muck those up. And wherever you are finding, you are, whenever you are 2-3 lines you are writing on your own, just quote one of his statements, right? The prince should be clever like fox and brave like lion. So that is only possible if you have all the notes, all the, sorry, the key statement, the key commentaries at one place. I'll, now if you can see this, right, this is the Western political thinkers, and see how Over here, the uh, only those statements are written, only the those statements are written which are which have been specifically quoted by those philosophers, right? Like Aristotle. Aristotle says everyone's property is no one's responsibility, right? See, those states are, Plato says, those states are best governed where rulers are least bothered or least reluctant to govern, rather than they are more eager to govern. This is theory of philosopher king, right? Plato has said this. Until rulers learn philosophy or philosophers become rulers, there is no end to the suffering to the human lives. There are no end to the problems of human life. Kautilya, the happiness of the king lies in the happiness of its subject. State is individual writ large. One who is acting according to the spiritual quality of the soul is a just soul. State does not come out of oak and rock. It lies in the mind of people. So this is what? This is Plato's theory of ideal state. So see, if you can see, only, only the statements are written. And see, in one page, this guy has written the entire Plato. Next page begins Aristotle. His main work, the Politics. Now see statements. Man is by nature a political animal. One who can live without state is either beast or god, but cannot be man. State comes into existence for sake of life and continues to sake of good life. See, these are the key statements of Aristotle. You just need to muck them up. State is the highest form of all association. Okay. See his views on citizenship. Citizenship is a duty towards the state. Slavery, according to Aristotle, slavery is natural as well as useful. Understood? Understood? So, no. So Immanuel Kant is the critique of <clears throat> Aristotle's theory of slavery. Okay. State is natural destiny of man. State is not only natural but a necessity. Property is a time-tested institution. See, theory of property, he has written the key point. Inequality is the chief cause of all revolution. Democracy is the rule of ignorant poor. This is the view of Aristotle. So like this, you have to just write the key statements. If you write, if you keep on writing key statement, any philosopher is not more than one page. Just hardly, hardly half page you have to write. See, then comes the Machiavelli. See, Machiavelli. In politics, end justify the means, right? So I'll be sharing with you this PDF, but I'm just telling people who are bothered how to make short notes. This is how you have to make the short notes. ठीक है? वैसे so you should be making short notes, you should be writing some of the theories also, but right now you do not have much time because prelims is approaching. So I hope you got the <clears throat> gist of what we will be doing in our particular course, and this will be uh, an amazing course. Trust me, this will be an amazing course if you follow the assignment which is given by me. Every day you will be given assignment. So this is the assignment of Plato, Aristotle and Machiavelli, and I have specially designed so that it does not take much of your time, because I understand the fact that people have to give prelims also. You guys have prelims on your head, and I appreciate that. In fact, I recommend you to not to stop studying for pre.
Keep on, keep on studying 1-2 hours for pre. With times to come, increase that. So thank you so much guys. Hope this helps you and helps you well. If you liked the program, if you have any feedback, any suggestions, I am always open, I am always flexible. Do let me know. You know my Telegram ID, Sumit is there. You can always message me. I will look into that as soon as possible and I will try my best to address all your queries. That is how we will be going about in this program. Thank you so much guys. Have a good day. Bye bye.